Hello student, welcome to my channel. आज मैं फोर्थ शिफ्ट का पेपर का सॉल्यूशन करा रहा हूँ CGL का। CGL SSC CGL 2023 14 जुलाई का फोर्थ शिफ्ट का पेपर, 14 जुलाई के फोर्थ शिफ्ट के पेपर का सॉल्यूशन मैं कराने जा रहा हूँ मैथ का। वीडियो को एंड तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर वीडियो अच्छी लगे तो, और वीडियो को लाइक करना। ओके, शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है average sale of the company 2018 के लिए। एवरेज सेल कैसे निकालेंगे? सारों को ऐड करेंगे, सारों को ऐड बिना पेन, बिना पेन उठाए मैं आपको ऐड करना सिखाऊंगा। जैसे देखो 70 और 40 कितना हो गया 100। ओके, 70 और 30 कितना हो गया 100, 100 ये इधर गया, 5 इधर गया तो ये हो गया 60, 60 और 100 160 हो गया, 160 और 20 180, 180 को एवरेज निकालना है, 1 2 3 4, 4 है तो 4 से डिवाइड किया तो आ गया 45, 45 आ गया। पूछा है 1000 में तो टेन, 1000 से मल्टीप्लाई करा देंगे तो ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। इस तरह से इसका एवरेज निकालना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है ratio of the boys and girl. Boys, boys और गर्ल्स का रेशियो दे रखा है, क्या दे रखा है ग्यारह बाई ग्यारह रेशियो पंद्रह। कह रहा है 200 गर्ल्स जो हैं मोर है बॉयज़ से, बॉयज़ कितने इतने, तो इनका डिफरेंस दे रखा है 4 रेशियो का डिफरेंस रखा है 200 के इक्वल, 200 के इक्वल, तो एक रेशियो कितना आ गया 50। पूछा है बॉयज़ कितने हैं, बॉयज़ को 11 से मल्टीप्लाई करा दो 50 से, तो 550। ओके, ए बी एक ए ऑप्शन हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब पूछा है what is the respect ratio of this sweet manufactured by the ये कंपनी दे रखी है छः कंपनी, छः कंपनी में पूछा है रेशियो पूछा है P Q R T together, P Q R कौन से ईयर में 1998, P Q R 1998, P Q R, इस रेशियो को ऐड करेंगे, इसे ऐड करेंगे, इसी तरह से ऐड करना। देखो 100, 200, 300, 400, 400 हो गया, 400 लिखा हमने। कैसे ऐड करना सिखा रहा हूँ, 400, फिफ्टी और फोर्टी नाइन्टी, नाइन्टी और सेवन कितना हो गया वन सिक्सटी, वन सिक्सटी को ऐड किया और, और 8 है तो 8 6 5 6, तो 5 6 8 आ गया। ओके, एडिशन करना सिखा रहा हूँ कैसे करना है अगर आपको नहीं आता है तो पेपर में। फिर पूछा है S T U together in the same year 1998, S T U hundred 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 कितना हो गया 300, 300। ओके, 300, 30 70 कितना हो गया, ये हो जाएगा 400, एक हंड्रेड और, और फिर करते हैं 92, 92, ये सेवन और टू नाइन्टी सेवन, तो ये हो गया 499। ओके, तो ऑप्शन ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। इस तरह से क्वेश्चन करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, Ratio of the monthly income और एक्सपेंडिचर, इनकम का और एक्सपेंडिचर का रेशियो दे रखा है कितना, एट रेशियो फाइव। तो सेविंग का रेशियो क्या आ जाएगा, सेविंग का रेशियो आएगा थ्री। अब कह रहा है ट्वेंटी परसेंट इनकम में इंक्रीज हुआ है, तो ट्वेंटी परसेंट करेंगे तो वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कराएंगे इसमें, तो बारह अट्ठे छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे हो जाएगा। ये आ गई आपकी न्यू इनकम नाइन पॉइंट सिक्स। इसमें कराएंगे एक्सपेंडिचर निकलेगा वन पॉइंट थ्री से, तो सिक्स पॉइंट फाइव, तेरह पंजे पैंसठ। ओके, अब यहाँ देखें कितना पूछ रहा है, कितना इंक्रीज डिक्रीज होगा सेविंग में, तो कितना हुआ, ये हो गया नाइन्टी, नाइन्टी सिक्स में से इसे कटेंगे तो थ्री पॉइंट वन आ जाएगा। ओके, यानी कि सिक्स में से फाइव गया वन और नाइन, नाइन में से सिक्स गया थ्री, तो कितना इंक्रीज हो रहा है, थ्री पे इंक्रीज हो रहा है, तीन पे, तीन पे इंक्रीज हो रहा है कितना, point one into hundred percentage के लिए क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो इंक्रीज में कितने ऑप्शन है, एक दो। अब ये गया टेन, ये बचा ten upon three, ten upon three को डिवाइड करें थ्री रेशियो थ्री सही तीन बटे और तीन सही एक बटे तीन, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा इंक्रीज। अब इस तरह के क्वेश्चन में कैसे करते हैं, बिना पेन उठाए करना है तो, जिससे ऑप्शन में देखा ये सात चौदह, ये से गया तो कितना हो गया तीन, और ये माइनस के पाँच तो दो बचा यहाँ। ओके, ये सिक्स है, ये टोटल क्या आ गया, आ, ये सिक्स, सिक्स हो जाएगा, six square, six square into six into two, ये हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो जाएगा ट्वेल्व, इसकी वैल्यू ट्वेल्व हो जाएगी, इससे इसे डिवाइड किया टू, इससे डिवाइड किया थ्री, तो टू, ये टू बचा और थ्री बचा, two by three, option C. इस तरह से इस क्वेश्चन को सोल्व करना था बोर्ड मास से। अब ये क्वेश्चन है कुछ, यानी कि बहत्तर रुपये हैं, तीन साल में एक सौ चालीस, एक सौ चार पॉइंट चार हो गए। ओके, पूछा है कि एक सौ बीस रुपये पाँच साल में कितने होंगे सेम इंटरेस्ट पर, जो रेट यहाँ हुआ, तो ऐसा ही कितना आया, ऐसा ही कितना हुआ, इसमें से इसे माइनस कर देंगे तो ऐसा ही निकल जाएगा। तो आ गया आपका टू थ्री यानी four point thirty, thirty two point four. Formula लगाएंगे पी आर टी का, पी आर टी, पी मतलब कितना सेवेंटी टू, आर कितना रेट निकालना है, ईयर कितना है थ्री। ओके ओके, इस तरह से करेंगे, अट्ठारह से डिवाइड करेंगे इसे, इस, इसकी हंड्रेड की मल्टीप्लाई से करा देंगे तो बत्तीस चालीस हो जाएगा। ठीक है, इसकी मल्टीप्लाई हंड्रेड इधर करा दी, अट्ठारह से करा अट्ठारह चौक और ये गया एट्टीन टाइम्स। ओके, अब इससे डिवाइड करेंगे इसे, ये जाएगा आपका थ्री से डिवाइड करेंगे वन एट्टी को आ जाएगा आपका सिक्सटी, फोर से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा फिफ्टीन, तो रेट आ गया फिफ्टीन, आर आ गया फिफ्टीन, आर हमारे पास फिफ्टीन आ गया। ओके, अब हमें पूछा गया क्वेश्चन में, हमें पूछा है एक सौ बीस, यानी कि हम ऐसा ही निकालेंगे इसका, अब वन ट्वेंटी में ऐड कर, वन ट्वेंटी में ऐड कर देंगे, तो वन ट्वेंटी हमने यहाँ लिख लेंगे पहले, ओके वन ट्वेंटी, क्योंकि हम अमाउंट निकालना है ना, अमाउंट। तो S I P R T, P कितना है वन ट्वेंटी, आर कितना है फिफ्टीन आया है, और ईयर कितने हैं फाइव अपॉन हंड्रेड। ओके, इससे ये गया, और बारह पन बारह बारह पंजे साठ, साठ और पंद्रह, एक जीरो से फिर जीरो कैंसिल, पन, पंद्रह छः नब्बे, नाइन्टी में नाइन्टी में वन ट्वेंटी ऐड किया तो टू हंड्रेड टेन आ गया, यानी कि अमाउंट आ जाएगा टू हंड्रेड टेन, यानी कि दो सौ दस। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है, जब भी ये पूछा क्या, पूछा क्या ए सी बी, ए सी बी पूछा है, ए सी बी, ये एंगल जो इसका हाफ होता है, ये याद रखना हमेशा, सिक्सटी सिक्स हो जाएगा इसका आंसर। अब थ्री सक्सेसिव डिस्काउंट फिफ्टीन, इसे हम कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को, सबसे पहले दो का सक्सेसिव निकालेंगे, फिर उन दो का सक्सेसिव इसके साथ ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसका वो क्या है, अगर हमें निकालना है डिस्काउंट परसेंटेज निकालनी है तो A plus B minus A B by hundred, इस तरह से पहले तो हम पहले को निकालेंगे, फिर दूसरे इससे जो नेट आएगा उससे हम पच्चीस वाले के साथ करेंगे। तो पहले करते हैं पंद्रह, पंद्रह बीस के लिए, उसी तरह निकालना पंद्रह बीस, ये हो गया पैंतीस, ये हो गया पंद्रह इंटू बीस अपॉन थाउजेंड हंड्रेड, इससे गया ये आ गया पैंतीस माइनस तीस आएगा तो तीन माइनस यानी कि बत्तीस, जीरो से कट जाएगा तो बत्तीस आ गया, यहाँ से तो बत्तीस आ गया, थर्टी टू। अब थर्टी टू और ट्वेंटी फाइव के बीच में लगाएंगे बार और, ओके ये गया thirty two into twenty five, okay next. अब ये करते हैं सेवन, इन्हें ऐड किया हमने, ये फिफ्टी आ गया फिफ्टी सेवन। अब पच्चीस दूनी पचास, ओके पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस या पिचहत्तर, पिचहत्तर अस्सी, ओके दो जीरो से दो जीरो जाएंगे तो आठ, फिफ्टी सेवन में से एट गया तो फोर्टी नाइन, ऑप्शन बी हो जाएगा, फोर्टी नाइन परसेंट आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए एक टैंक को अट्ठारह दिन में फिल करता है, बी उसी टैंक को कितने दिन में फिल करता है, सॉरी ए जो है एमपीटी करता है अट्ठारह आवर में और बी जो है चौबीस घंटे में उसको फिल करता है। मैंने निगेटिव इसलिए लगाया, वो खाली कर रहा है, सॉरी ये फिल कर रहा है, ये एमपीटी कर रहा है, सॉरी गलती होगी। और इसका वो निकाल लेंगे हम वर्क डन, टोटल वर्क निकालेंगे, सेवेंटी टू हो जाएगा, अट्ठारह चौक बहत्तर, चार एफिशिएंसी आ गई, इसकी आ जाएगी तीन। पूछा है दोनों यानी कि सात होगी, दोनों दोनों कितने दान में काम करेंगे, सात से डिवाइड करेंगे तो सात से दस, टेन टाइम्स आ रहा है, बचेगा टू, तो टेन सही दो, टेन सही दो बटे सात।
सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मिक्सर है, पहले रेशियो दे रखा है था फोर रेशियो वन, ओके, ये दे रखा है टू रेशियो वन। अब हमें क्या कहा है, हाउ मच वाटर। ऐसे क्वेश्चन में जब भी जो ऐड करने को कहा हो उसे तो as it is, as it is कुछ नहीं करना उसके रेशियो में, मतलब हमें क्या करना है, जिससे नहीं कहा है उसको मतलब वो तो बढ़ा ही नहीं है, तो इसमें फ्रूट जो है, फ्रूट जो बढ़ा नहीं है, फ्रूट जो है बढ़ा नहीं है, वाटर बढ़ा है, ठीक है। तो फ्रूट, फ्रूट जब बढ़ा नहीं है तो फ्रूट यहाँ, यहाँ भी रेशियो सेम होना चाहिए, तो हमें टू से मल्टीप्लाई करानी होगी। टू से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये फोर हो जाएगा, ये टू रेशियो हो जाएगा। तो कितना रेशियो बढ़ा, एक रेशियो बढ़ा है वाटर का। अब हमें यहाँ से रेशियो निकालेंगे, टोटल रेशियो पाँच रेशियो पचपन के इक्वल है, तो एक रेशियो ग्यारह के इक्वल हो जाएगा, एक रेशियो ग्यारह के इक्वल हो जाएगा। कितना बढ़ा है, एक रेशियो बढ़ा है वाटर, तो कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह, ग्यारह लीटर बढ़ा है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है रा, Ranu carries water to the school, water carries करती है एक सिलेंडर फ्लैक्स में, तो पूछा है कितना वाटर कैरी करेगी, तो सीधा सा है वॉल्यूम लगाना है सिलेंडर का, pi R square H, pi R square H से करेंगे twenty two upon seven into R square कितना है डायमीटर, ये हाफ हो जाएगा, इसका रेडियस हाफ हो जाएगा, तो six into six into twenty one, okay. इससे डिवाइड करेंगे सात या इक्कीस, ओके, एक दो को यहाँ से ले गया छः, तीन छः हो गए तो दो सौ सोलह और ग्यारह, ग्यारह की मल्टीप्लाई कैसे कराएंगे देखो सुनो, ग्यारह की मल्टीप्लाई पहले सिक्स लिखेंगे, फिर सिक्स में एक से वन ऐड किया तो सेवन, फिर वन में टू ऐड किया तो थ्री, फिर टू एज इट इज़, तेईस छिहत्तर इसका आंसर हो जाएगा, तेईस छिहत्तर। इस तरह से इस क्वेश्चन में सोल्व करना था। Next question, a policeman, a policeman follows a thief, यानी कि एक पुलिसमैन थिफ को फॉलो कर रहा है जो कि पहले से इतनी दूर है, यानी कि इतनी डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी पुलिसमैन को और एक्स्ट्रा में, तो स्पीड दे रखी है पुलिसमैन की दस और इसकी आठ, पूछा है कितनी डिस्टेंस जो है थिफ ने कवर की पुलिसमैन के पकड़े जाने से पहले। ओके, सबसे पहले तो इतनी डिस्टेंस कवर करनी होगी बारह सौ पचास, रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट लगाएंगे, यहाँ से हम टाइम निकालेंगे कितने टाइम में कवर किया। दोनों एक डायरेक्शन में जा रहे हैं, दोनों एक डायरेक्शन में जा रहे हैं, दोनों, दोनों के बीच में डिस्टेंस थी बारह सौ पचास, दोनों एक डायरेक्शन में जा रहे हैं तो रिलेटिव स्पीड माइनस करेंगे, रिलेटिव को माइनस करेंगे फाइव बाई एट्टीन। ओके, अब क्या हो गया बारह सौ पचास इंटू एट्टीन बाई ये टेन हो जाएगा तो इससे कट जाएगा, तो एक सौ पच्चीस इंटू एट्टीन सेकेंड्स आ गया, टाइम आ गया एक सौ पच्चीस इंटू एट्टीन सेकेंड, टाइम आ गया एक सौ पच्चीस सेकेंड इंटू एट्टी, एक सौ पच्चीस इंटू एट्टीन सेकेंड टाइम आ गया। अब पूछा है कितनी डिस्टेंस कितने थिप ने कवर की, तो इसमें जो है टाइम दे रखा है तो स्पीड इंटू टाइम कर देंगे तो डिस्टेंस निकल जाएगी।
अब ये क्या था, ये है सेकंड में, ये है किलोमीटर पर आवर, तो फाइव बाई एट्टीन से हम इसमें मल्टीप्लाई करा देंगे। ओके, इसे मीटर, मीटर, मीटर से, मीटर पर सेकंड में करने के लिए एटीन से एटीन गया, या आठ पंजे चालीस हो गया, चालीस और चालीस और एक सौ पच्चीस की मल्टीप्लाई कराएंगे तो पाँच चौक बीस और पाँच तो सॉरी चार पंजे बीस और चार दूनी आठ और दो दस और हो गया चार, चार इकना चार, एक हासिल पाँच, तो फाइव हंड्रेड मीटर, वो सॉरी फाइव थाउजेंड मीटर, तो ये हो गया पाँच किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा, किलोमीटर पूछा था। Sec theta plus tan theta की वैल्यू ये दे रखी है, तो इसका जो सेक थीटा की वैल्यू और टेन थीटा की वैल्यू हमें दे रखी है, तो tan theta minus sec theta minus tan theta क्या होता है वन, वन अपॉन फाइव, और sec theta plus tan theta की वैल्यू दे रखी है हमें फाइव। ओके, अब पूछा था हमें सेक थीटा, सेक थीटा पूछा है तो हम क्या करेंगे, दोनों को एडिशन कर देंगे, तो ये हो जाएगा टू सेक थीटा, ये हो जाएगा one upon five plus five. अगर हम इसे टू को इधर ले जाएंगे तो वन अपॉन टू, कौन सा ऑप्शन है, one upon two five plus five, option C में है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सर्कल दे रखा है, एक सर्कल दे रखा है हमें, सर्कल है, उसमें क्या रहा है, सर्कल में सर्कल दे रखा है, सर्कल में पूछा है हमें लॉन्गेस्ट कॉर्ड दे रखी है हमें, कितनी दे रखी है लॉन्गेस्ट कॉर्ड, ये दे रखी है हमें फोर्टीन, फोर्टीन दे रखी है। डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर दे रखी है ट्वेंटी फोर, तो पूछा है लेंथ कितनी होगी, पाइथागोरस से लगा देंगे सेवन, ये हो जाएगा ट्रिपलेट पच्चीस, सात चौबीस का ट्रिपलेट हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। A man take fifteen metre minute in, आप खुद सोचो अगर अप स्ट्रीम में कोई बंदा जा रहा है तो उसे ज़्यादा टाइम लगेगा और डाउन स्ट्रीम में कम टाइम लगेगा। दे रखा है three twenty five percent less है, तो इसका ट्वेंटी फाइव परसेंट लेस कितना हो जाएगा, फोर बाई थ्री। ओके, यह पाँच चौक बीस, यानी कि अप स्ट्रीम में कितना टाइम लग रहा है, अप स्ट्रीम में जब जा रहा है तो ट्वेंटी मिनट लग रही हैं। अब पूछा क्या है हमसे, पूछा है मैन की स्पीड क्या होगी, यानी कि पहले हम you plus we, ये तो होती है मैन की स्पीड, ये होती है जो रो यानी कि रिवर होती है उसकी स्ट्रीम की स्पीड। तो हमने डाउन स्ट्रीम में यानी कि प्लस होंगे दोनों, तो सिक्सटीन अपॉन फिफ्टीन, इसे सेकंड में कर लेंगे मीटर पर सेकंड में, पंद्रह चौके साठ। ओके, ये आ गया आपका सिक्सटी फोर यहाँ से। अब you minus we कितना है, सिक्सटीन है डाउन स्ट्रीम में भी, डिस्टेंस तो सेम रहेगी, पर टाइम क्या आया था ट्वेंटी लिया था, आया था, इंटू सिक्सटी मीटर पर सेकंड में करने के लिए थ्री, ये हो गया आपका अड़तालीस, फोर्टी एट। अब हमें निकालना क्या है, यू, यानी कि यू निकालना है, तो इन दोनों का एडिशन कर देंगे तो टू you equal to इसे ऐड करेंगे फोर और एट ट्वेल्व, वन, वन कैरी आ गया, टेन अलेवन, इससे इसे डिवाइड करेंगे फाइव टाइम्स और सिक्स टाइम, यानी कि फिफ्टी सिक्स, ए ऑप्शन हो जाएगा। Next question, to do a certain work Ajay and Bharat can do an alternative day, यानी कि अल्टरनेटिव डे में कर रहे हैं दोनों। तो जब हमें पता था, जब हम अल्टरनेट डे में करते थे तो दो जो पूरा काम करते थे वो आधा आधा, यानी कि एक, एक ना आधे दिन काम किया होता, होता था। जैसे हम ऐड करते थे कि भरत ने जो, अजय ने जो है एक काम किया एक दिन में, भरत ने जो वो काम किया अगले तीन दिन में, तो दो दिन का वर्क होता था वो दो दिन का वर्क, तो उन दोनों ने तो एक एक दिन ही काम किया होगा। अगर दो दिन का वर्क निकालेंगे, जैसे दो दिन का ये चार आया, चार इंटू टू यानी कि ये आ गया एट, एट वर्क आ गया चार दिन का। बट इनमें से, इनमें जो आ, दो दिन तो काम किया ए ने, दो दिन काम किया बी ने, तो यहाँ से हम इस कॉन्सेप्ट को लगाएंगे। जैसे दोनों ने काम किया है कितने, एट, एट डेज में, तो ए ने कितने बत्तीस दिन में, बी और ए ने कितने दिन काम किया है, इन्होंने दिखा एट डेज। यहाँ हमें फोर डेज करना होगा क्योंकि दोनों ने अलग अलग तो फोर डेज में किया है ना। ये टोटल काम दे रहा है कि टोटल काम किया है इतने दिन में, तो पर एक दिन में इतना काम किया है, तो टोटल काम कितना हो गया बत्तीस। अब ए की एफिशिएंसी एक होगी और इन दोनों की एफिशिएंसी कितनी होगी आठ, तो बी की एफिशिएंसी आ गई सात, बी की एफिशिएंसी सात आ गई। अब कह रहा है सात टाइम्स यानी कि सेम वर्क का सात टाइम्स बी कितने दिन में करेगा, सात टाइम्स कर दिया सेवन टाइम्स, और सेवन से सेवन डिवाइड कर दिया, यानी कि बी से निकालना है तो सेवन से सेवन डिवाइड कर दिया, तो थर्टी टू डेज में करेगा। ओके, ऑप्शन डी हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन है A square plus B square की प्रॉपर्टी लगाएंगे, ए स्क्वायर प्लस स्क्वायर क्या होगा, थर्टी टू का square minus two, same property x square जो लगाते हैं x square one upon x plus one upon x square का होल स्क्वायर लगाएंगे इसमें, और हमें निकालना ये निकालना है एक्स स्क्वायर प्लस स्क्वायर, तो ये पूरे का होल स्क्वायर माइनस टू कर देंगे, ठीक है, पूरे का स्क्वायर माइनस टू। तो ऐसी बत्तीस स्क्वायर, बत्तीस का स्क्वायर कैसे निकालेंगे, थर्टी टू का स्क्वायर माइनस टू करना है, तो फोर नाइन और इनकी मल्टीप्लाई कराएंगे बारह, सॉरी तीन, थ्री इंटू टू सिक्स और टू ट्वेल्व, इसे ऐसे लिखेंगे, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा टेन, इसमें से टू गया तो कितना बचा एक हज़ार बाईस। ओके, B option. Next question, A और B separately can do a work कितने, ट्वेल्व, बी कितने में फिफ्टीन, बी कितने में फिफ्टीन और सी कितने में ट्वेंटी। टोटल वर्क आ गया सिक्सटी, फाइव, फोर और थ्री, ये एफिशिएंसी आ गई। अब दोनों चारों काम कर रहे हैं, तीनों काम कर रहे हैं चार दिन तक, तो तीनों की एफिशिएंसी टोटल करेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव फोर नाइन, नाइन और थ्री कितना हो गया, नाइन और थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व हो गया, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस काम कर दिया इन्होंने चार दिन में, बचा कितना बारह काम। Remaining work, what will be the remaining work, बारह काम कितना सिक्सटी का, सिक्स, सिक्स, सिक्सटी का, तो वन बाई फाइव यानी कि एक बटे पाँच काम बचा। ओके, बी ऑप्शन हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन था थोड़ा कैलकुलेटिव है, मैं इसे थोड़ी देर में कराऊंगा एंड में, कैलकुलेटिव क्वेश्चन मैं एंड में लेता हूँ वीडियो के। जब भी इस तरह का क्वेश्चन दिखे तो हमें क्या करना होता है, लॉस और गेन दिखे और कह रहा हो इंक्रीज हुआ है तो इन दोनों को ऐड करते हैं। तो ये थर्टी सिक्स परसेंट कितने के इक्वल है, तीन सौ चौबीस के। थर्टी सिक्स परसेंट हंड्रेड परसेंट का हंड्रेड इधर लगे, इसे इससे डिवाइड किया। अब इसे हम डायरेक्ट डिवाइड ना कर पाए तो अट्ठारह से डिवाइड करते हैं, अट्ठारह एट्टीन, एट्टीन से डिवाइड करेंगे अट्ठारह से, तो इसे टू टाइम्स यानी कि नाइन्टी, कॉस्ट प्राइस आ गया नाइन्टी, ओ सॉरी नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड, तो ए ऑप्शन हो गया। इस तरह से इस क्वेश्चन को करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये A cube plus B cube की property, A cube plus B cube की प्रॉपर्टी का क्या होती है, ए प्लस बी और A square minus B, oh sorry B square minus A B. Okay, अब हमें जैसे ही वैल्यू रखेंगे sine x cos x, sine x cos x, sine alpha plus cos alpha रखेंगे तो इस साइन अल्फा से कोस अल्फा चला जाएगा ये पूरी तरह से, ठीक है, ये वैल्यू पूरी तरह से कट जाएगी। यहाँ बचेगा sine square plus cos square minus A B, minus किस में, एक में ही है तो ऑप्शन सी हो जाएगा। Sine square plus cos square alpha जो है वो वन हो जाएगा। अब ये इसमें m plus x plus L की वैल्यू पूछिए, तो सबसे पहले सिमिलर ट्रायंगल दे रखा है तो हम एक्स वाई और L M R, L M, L M ये है और एक्स वाई ये है, एक्स वाई ये है, तो two M plus one sides equal है, तो यहाँ से एम की वैल्यू कितनी आ गई, इधर जाएगा टू, एम की वैल्यू आ गई टू। ओके, अब फिर दूसरी वाई जेड, वाई जेड ये है और एम आर, एम आर ये है, तो two P plus two eight के इक्वल है, तो पी आ गया आपका, ये इधर जाएगा सिक्स हो जाएगा, ये आ जाएगा थ्री। ओके, ये थ्री आ गया। अब ऐसी वाई जेड, वो X Y X X Z, X Z में सेवन इक्वल है, और यहाँ लिखेंगे एल आर, एल आर क्या है, L R two x, two x minus one equal to seven, ये एट हो जाएगा तो एक्स की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी फोर, इधर जाके एट हो जाएगा तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी फोर।
पूछा है M X plus M plus X plus P पूछा है, तो फाइव और फोर, फाइव और फोर कितनी हो जाएगी, फाइव और फोर हो जाएगी नाइन, तो ऑप्शन सी आ जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये हमें दिख रहा है ये A cube A minus B का फॉर्मूला है, ए माइनस बी के होल क्यूब का फॉर्मूला है, तो इसमें क्या करेंगे, ये यही वैल्यू निकालनी है हमें, तो सेवनटीन माइनस थर्टीन का क्यूब, सेवनटीन माइनस थर्टीन यानी कि ये फोर हो जाएगा, फोर का क्यूब क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर, ऑप्शन फोर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस तरह क्वेश्चन कैसे करते हैं, पहले इसमें बोर्ड मास से ऑफ को सोल्व करेंगे, तो ऑफ को सोल्व करेंगे तो यह आ जाएगा eighteen upon six into five plus seventy two upon thirty six, off को सोल्व कर रहे हैं इंटू थ्री, यहाँ करेंगे चार से इसे डिवाइड कर देंगे एट को, तो one by two into two ये आ गया। अब यहाँ से इसे डिवाइड करना है three times, five into three fifteen, okay, अट्ठारह से डिवाइड करेंगे, अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह चौक बहत्तर, ओके, टू टाइम भी जा सकता था, ये हो गया सिक्स, ओके, ये हो गया माइनस वन, ये हो गया ट्वेंटी वन और माइनस वन, ये हो गया ट्वेंटी, ऑप्शन ए हो जाएगा। इस तरह से इसको सुनो सोल्व करना। Next question, next question age of the go Gyanendra और अरविंद, अरविंद, ज्ञानेंद्र और अरविंद की एज क्या का रेशियो दे रखा है सिक्स रेशियो फाइव, ठीक है, सम दे रखा है दोनों की एज का, तो ग्यारह दोनों का सम कर देंगे, six plus six plus five पचपन के इक्वल है, यानी कि ग्यारह रेशियो पचपन के इक्वल है, एक रेशियो पाँच के इक्वल है। पूछा है what is the ratio, what is the ratio of the age after seven year, सा, सात साल बाद एज का रेशियो क्या होगा। पहला ज्ञानेंद्र की एज निकालो, तीस हो गई, एक रेशियो से मल्टीप्लाई कर दी पाँच तीस, ये होगी पच्चीस, ओके। अरविंद फिर सात साल ऐड कर दो सैंतीस, सात साल ऐड कर दो सैंतीस और सात इसमें करेंगे बत्तीस, तो सैंतीस बत्तीस आंसर हो जाएगा, सैंतीस बत्तीस, ओके, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये पूरे क्वेश्चन थे, मैंने पूरे क्वेश्चन करा दिए, एक क्वेश्चन हमारा बच रहा था, उस क्वेश्चन को मैं सोल्व कराता हूँ अभी। ये क्वेश्चन था, हमें जो है x की power five plus x plus one upon x की पावर फाइव तक पहुँचना है। अब हमें x की पावर फोर दे रखा है, x की पावर फोर में हमें दे रखा है, तो हम पहले यहाँ से एक्स स्क्वायर में पहुँचेंगे। हमने यहाँ टू ऐड किया इधर और इधर भी टू ऐड किया, तो टू फिफ्टी सिक्स हो गया। तो यहाँ से हम x square one upon x square की वैल्यू निकल जाएगी हमारी, क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी सिक्सटीन, ओके। अब हमें एक्स, एक्स इसमें फिर दो ऐड करेंगे तो ये एटीन हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो one x plus one upon x की वैल्यू आ जाएगी थ्री रूट टू, ओके। ये दो वैल्यू आ गई, sixteen one upon x square की और इसकी आ गई थ्री रूट थ्री। अब हमें जो है इसमें पहुंचना है, तो हमें x square plus one upon x square X cube upon one upon x cube, और हमारे पास x plus one upon x हमने निकाल लिया है, माइनस करना है उसको, तो ये वैल्यू हमें निकालनी है। तो हमारे पास ये वैल्यू तो हमारे पास आ गई थी सिक्सटीन, अब हमें इसके लिए काम करना पड़ेगा। हमारे पास इसके लिए, इसको निकालने के लिए हम क्या करते हैं, x cube plus one upon x cube को निकालेंगे तो क्या करेंगे, जो हमें वैल्यू दे रखी होगी x, x plus one upon x की, उसका क्यूब करेंगे और माइनस थ्री कर देंगे, यानी कि इसका क्यूब करेंगे उसमें से थ्री माइनस कर देंगे। ओके, यहाँ से थ्री कैसे करेंगे, थ्री था हमारे, three under root two minus three, ये हो जाएगा नाइन, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन इंटू टू, तो फिफ्टी, फिफ्टी ये हो जाएगा सत्ताईस into three under root two, ये माइनस करेंगे ना under root three into two, three into two, sorry three into two ये करेंगे, यानी कि three under root three into three, तो ये नाइन हो जाएगा, ये हो जाएगा fifty, fifty four under root two. शुरू में मैंने गलत बोल दिया था, थोड़ा सा ध्यान रखना यहाँ के। नाइन, नाइन माइनस करेंगे फिफ्टी फोर में से तो forty five, forty five under root two आ जाएगा। ठीक है, हमारे पास सारी सारी वैल्यू आ गई। एक्स स्क्वायर प्लस सिक्सटीन वैल्यू थी और उसकी वैल्यू कितनी थी क्यूब की, forty five under root two. Okay, फिर next value one x plus one upon x की वैल्यू क्या थी, थ्री रूट टू, सोलह पंजे अस्सी और सोलह चौक सोलह चौक चौंसठ, चौंसठ और आठ बहत्तर under root two minus three under root two, तो ये आ जाएगा सात सौ सत्रह under root two, seven, seven hundred seventeen under root two, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। ये क्वेश्चन थे सारे, मैंने आपको करा दिया। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। जय हिंद, जय भारत।